Kesh king anti hair fall shampoo. आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ इस शैम्पू के बारे में। इससे पहले मैंने kesh king hair fall oil का भी रिव्यू किया हुआ है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स मिले थे मुझे उस ऑयल के। तब मैंने kesh king anti hair fall shampoo को भी यूज़ करना शुरू किया था और आज बहुत टाइम हो गया है इस शैम्पू को यूज़ करते हुए, तो आज मैं इसका भी रिव्यू कर रही हूँ। Kesh king anti hair fall shampoo जो बना हुआ है उसके अंदर कर्ड की गुडनेस है। सबसे बड़ी बात है इसकी कि इसको 21 आयुर्वेदिक हर्ब से बनाया हुआ है, जो कि ऑयल को भी 21 आयुर्वेदिक हर्ब से ही बनाया गया था। वही इंग्रेडिएंट्स इन्होंने शैम्पू में भी यूज़ किए हुए हैं, जिसमें मेन है सबसे ज़्यादा तो इसमें जो दही है उसकी गुडनेस है इस शैम्पू में, और साथ ही इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट्स है वो है एलोवेरा, मेथी, लेमन, भृंगराज और ब्रह्मी। ये 5 इंग्रेडिएंट्स ऐसे हैं जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद माने जाते हैं। इस शैम्पू से बहुत ज़्यादा फायदा हुआ है मेरे बालों को भी। केश किंग तेल और शैम्पू बहुत ज़्यादा फायदेमंद है क्योंकि ये दोनों आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स हैं और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट से बालों को और स्किन को बेहद कम नुकसान होता है, या ये कहिए कि कोई नुकसान होता ही नहीं है। ये बालों के टूटने को रोकता है, बालों को पोषण प्रदान करता है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम इससे तो बिल्कुल खत्म हो जाती है और नए बाल को उगाने में भी ये हेल्प करता है और बालों के झड़ने को रोकता है। अगर आप केश किंग शैम्पू का और केश किंग तेल का दोनों का ही यूज़ करते हैं तो आप अपने बालों में बहुत अच्छे परिणाम देख सकते हैं, आप अपने बालों में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देख सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कि इस शैम्पू को यूज़ करने से मुझे क्या फ़ायदा मिला, जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। Hello friends, welcome back to my YouTube channel my experience beauty and health care. मैं हूँ लिजा। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब खुश होंगे। तो चलिए जानते हैं इस शैम्पू के बारे में। सबसे बड़ी बात इस शैम्पू की ये है कि ये केमिकल फ्री है और पैराबेन फ्री है। बात की जाए कि ये आपके बालों को दोबारा से उगाने में हेल्प करता है, तो जी हाँ, ये बिल्कुल आपके बालों को उगाने में हेल्प करता है, लेकिन आपको kesh king anti hair fall shampoo के साथ केश किंग आयुर्वेदिक औषधीय तेल का भी 3 महीने तक यूज करना है और हफ्ते में इसे कम से कम 3 बार नियमित रूप से लगाना है। तो आप देख सकते हैं कि आपके नए बाल उगना शुरू हो जाते हैं। आप बिना किसी परेशानी के इसका यूज कर सकते हैं। ये पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक है और इससे बालों में कोई नुकसान नहीं होता है। अगर बात की जाए इसके साइड इफेक्ट्स की, तो कोई भी साइड इफेक्ट्स इसके देखने को नहीं मिले हैं। तो चलिए बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स की। तो इसमें जो यूज़ किया गया है वो है दही की गुडनेस है इसके अंदर। ये हम सब ही जानते हैं कि दही हमारे बालों के लिए कितने ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि दही में मौजूद लैक्टिक एसिड स्कैल्प को एक्सफोलिएट करने और बालों के रोम छिद्रों को खोलने में हेल्प करता है, जिससे बालों को नियमित रूप से भरने में हेल्प मिलती है। दही एक बेहतरीन प्राकृतिक कंडीशनर है जो बालों को सॉफ्ट बनाता है और उसमें शाइन लेकर आता है। दूसरा इसमें यूज किया गया है लेमन का। बालों की ग्रोथ के लिए मजबूत कोलेजन प्रोडक्शन बहुत ज़रूरी है और नींबू में विटामिन सी की मात्रा होती है जो कोलेजन प्रोडक्शन को बढ़ाता है। नींबू में कई पोषक तत्व होते हैं जो बालों के रोम को मजबूत करते हैं और नए बालों को उगाने में हेल्प करते हैं। इसमें यूज किया गया है एलोवेरा का। एलोवेरा सिर की खुजली जलन को भी दूर करता है। इसके अलावा बाल हेल्दी बनाता है, इसकी ग्रोथ तेजी से होने लगती है। ये ऑयली बालों की प्रॉब्लम को ठीक करता है और सीबम प्रोडक्शन को भी कंट्रोल करता है। ये हेयर फॉल को रोकता है और बालों को रिपेयर करने में भी बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होता है। इतना ही नहीं, इसमें भृंगराज का यूज किया गया है। भृंगराज अच्छी तरह से बालों पर यूज किया जाए तो बालों को खूबसूरत, घना, लंबा बनाने में हेल्प करता है। ये सभी जानते हैं कि भृंगराज को केशराज भी कहा जाता है। इसे सिर पर लगाने से कमजोर जड़ें मजबूत बनती हैं, स्कैल्प की दिक्कत दूर होती है और डैंड्रफ के साथ ही जो आपके रूखे सूखे बाल हैं उनसे भी छुटकारा मिल जाता है। इसके अलावा इसमें यूज किया गया है ब्राह्मी का। ब्राह्मी बालों को हेल्दी बनाने में हेल्प करता है, जिससे बाल लंबे और घने हो जाते हैं। ब्राह्मी का यूज किया जाए तो ये स्कैल्प के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है, क्योंकि ये स्कैल्प को पोषण देता है और उससे हेल्दी बनाता है। ये सिर को ज़रूरी नमी देता है, जिससे बालों में जो डैंड्रफ होती है वो काफ़ी हद तक दूर हो जाती है और बाल काफ़ी हद तक सॉफ्ट हो जाते हैं। इसके साथ ही इसमें मेथी का भी यूज़ किया गया है। मेथी दाना आपके बालों के लिए एक अमृत की तरह काम करता है। इसमें मौजूद प्रोटीन और निकोटिनिक एसिड बालों को अंदर से पोषण देने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा इसमें लेसिथिन भी पाया जाता है, जिससे बाल मजबूत होते हैं और मुलायम भी होते हैं। मेथी दाना बालों में लगाने से बाल झड़ने की प्रॉब्लम दूर हो जाती है, बाल हेल्दी बने रहते हैं। तो इस शैम्पू में इन सारी चीज़ों को यूज़ किया गया है। कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है इन हर्ब्स के। ये आपके बालों की हेयर फॉल को रोककर आपके बालों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। आप अगर चाहें तो इसके ऑयल का भी रिव्यू मैंने किया हुआ है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहो तो वहां से उसे भी देख सकते हैं। तो ये था मेरा आज का रिव्यू जो बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है आपके बालों के लिए। छः से सात महीने तक मैंने इस शैम्पू को यूज़ किया हुआ है, उसके बाद मैं आज आपको ये रिव्यू कर रही हूँ।
तो आप 100% श्योर हो जाइए कि ये शैम्पू के कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, बल्कि फायदे हैं इस शैम्पू के। Kesh king ayurvedic anti dandruff shampoo 100% तक डैंड्रफ को हटा देता है, बालों के झड़ने को कम करता है। इस शैम्पू में सिर्फ इतने ही नहीं, नीम, तुलसी, शिकाकाई जैसे हर्ब्स का भी यूज किया गया है, जो कि बालों को मुलायम, साफ और शाइनी बनाते हैं। इस शैम्पू से हफ्ते में 2 बार आप अगर अपने बालों को धोते हैं तो आप देखेंगे कि कुछ ही हफ्तों में आपके बालों में बदलाव आ जाएगा, आपके बाल बाउंसी नजर आने लगेंगे, आपके बालों में शाइन नजर आने लगेगी। तो ये था मेरा आज का रिव्यू। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और कोई भी मेरी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। Thank you for watching.